BIHAR वासियों, आपको तहे दिल से हम नमन करते हैं और मैं पूर्णिया BIHAR से आपको एक संदेश दे रहे हैं जमीन संबंधी, जो हमारे BIHAR सरकार का कार्य संस्कृति को देखकर हाँ आश्चर्य हो रहा है कि हमारे गरीब गुरबा को लाल कार्ड दे दिए हैं सरकार के द्वारा, और सरकार जो है लाल कार्ड देकर इनकी ज़मीन जो है गायब कर दिए हैं और माफिया लोग जो है ज़मीन इनका बेच रहे हैं और इनको ज़मीन जो है दखल नहीं है। और लाल कार्ड जो दिए हैं इन्हीं का पूर्वज का ज़मीन हाँ BIHAR सरकार हड़प कर इन गरीब गुरबा जो पढ़े लिखे नहीं होने के कारण इनको लाल कार्ड थमा दिए हैं, हरा कार्ड थमा दिए हैं और सरकार जो है बैठकर जो अपना चला रहे हैं अंचल अधिकारी, हाँ तो अंचल अधिकारी को मैं बोलना चाहता हूँ पूर्णिया पूर्व का और पूर्णिया जिला में आपका जितना भी हल्का कर्मचारी है और प्रखंड है, आपको चौदह प्रखंड का और पूरे BIHAR का मैं बोलने जा रहा हूँ कि आप गरीब गुरबा के साथ नाजायज करते हैं और पैसे वाले के साथ आप माल जो है भ्रष्टाचार के बल पर उसकी कागजात को सही करते हैं। तो अशोक ठाकुर आपको चुनौती दिया है कि रजिस्टर पंजी टू आप गलत दर्ज किए हैं, इसी गरीब गुरबा का पूर्वजों का जमीन आप हड़प कर इन लोगों को लाल कार्ड देकर आदमी रसीद कटा रहा है, लेकिन इसको जमीन कब्जा में नहीं। जमीन कब्जा में है जी, जमीन कब्जा में है जी। आए सरकार आपका सुनता है नहीं, नहीं सुनता है? तो मैं कहना चाहता हूं मिस्टर नीतीश कुमार जी को और आलोक मेहता राजस्व भूमि मंत्री को कि आपका BIHAR का जमीन संबंधी और जो है गरीब गुरबा का जो हालात बना हुआ है और माफियाओं को जो है दिन रात चौगुना हो रहा है और गरीब जो है गरीब होते चल जा रहा है और अपनी जो है ज़मीन से बेदखल हो रहा है, बसा हुआ ज़मीन से माफिया लोग भगा रहा है अधिकारी पदाधिकारी की साठ गांठ में। अगर हमारा बात आपको गलत लगता है मिस्टर नीतीश कुमार जी और आलोक मेहता जी राजस्व विभाग, तो मैं चुनौती दे रहा हूं कि आप आइए पूर्णिया जिला में, मैं आपको हाँ अगर कहिएगा तो नहीं दिखाई पड़ेगा तो गर्दन में हाथ दे के आपको दिखवाएंगे। चलिए गर्दन पकड़ के गरीब के झोपड़ी में घुसा के दिखाएंगे कि इसके साथ क्या होता है। क्या आप लोगों के साथ अन्याय अत्याचार होता है कि नहीं है? बोलिए, होता है? सरकार नहीं सुनता है, सुनता है? नहीं सुनता है। आज देख लीजिए स्थिति, ऐसा मामला हजारों में है, लाखों में है। और मैं कहना चाहता हूं कि आप इसमें सुधार करें और नहीं तो एक दिन गरीब गुरबा इसी लाल कार्ड और हाथ में लाठी लेकर आपके कार्यालय पहुंचेगा और आपको ढूंढेगा, क्योंकि बहुत हो गया BIHAR में गरीबों के साथ मजाक। एक तरफ सरकार कहती है कि गरीब को ज़मीन देंगे और दूसरी तरफ गरीब का बसा हुआ ज़मीन से जो है आप इसको बेदखल करते हैं और पैसे वाले को जो है आप मदद करते हैं। और हम बार बार आपको कह रहे हैं और माफियाओं पर कार्रवाई नहीं करते हैं और आप सरकार होने का जो बड़ा ढोल पीटते हैं, सो बिहार में पूरा हालात खराब है और गरीब गुरबा को देखने वाला नहीं है और ज़मीन संबंधी आए दिन हत्या होती है, जो हमको कहने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रहा है। जहाँ तक हम गरीबों के आवाज़ उठाने वाले अशोक ठाकुर को भी हत्या करने की जो साजिश किया गया, उस पर थाना प्रभारी के द्वारा कार्रवाई नहीं करना और इतना लिखा पढ़ी प्रधानमंत्री का आदेश, कोर्ट का आदेश, हाँ सारा चीज़ का आदेश हमारे पास में रहने के बाद, सीबीआई जांच का आदेश रहने के बाद भी कार्रवाई नहीं होना, तो आम आदमी, आम गरीब और जो पढ़ा लिखा शिक्षित है नहीं है, उस आदमी के साथ क्या हो रहा है, आप इसको समझने की देरी है। मैं बिहार वासियों से कह रहा हूँ कि आप अगर अभी नहीं तो फिर कभी नहीं। आप ज़मीन संबंधी सही करवाना है तो आपको हमारी आवाज़ से आवाज़ मिलाकर अशोक ठाकुर को आप सहयोग कीजिए, ताकि पूर्णिया में और बिहार में आपका जो गरीब गुरबा के साथ नाजायज हो रहा है और ज़मीन का जो ये खेला चल रहा है घोटाला का, कि आपका ज़मीन आप बसे हुए गलत हो जाते हैं और ये लोग जो है बड़े आदमी सब सही हो जाते हैं। तो मैं कहता हूँ कि डीएम साहब, आपका जो व्यवहार न्यायालय है, है कागज? कमिश्नर साहब, आप चार जिला का कमिश्नर हैं, है कागज जिसमें सोते हैं बैठते हैं? ए सीओ साहब, पूर्णिया पूर्व अंचल अधिकारी को भी मैं चुनौती देता हूं कि आप जो जिसमें बैठते हैं और सोते हैं, चलिए आपका घरे को मैं चुनौती देता हूं पूर्णिया पूर्व सीओ को कि आपका जमीन का कागज है तो एक एक हाथ आकर कर लीजिए अशोक ठाकुर से, मैं आपको पता चल चल जाएगा। अगर है हिम्मत तो बारह दस दो हज़ार उन्नीस का आवेदन का दिया हुआ जांच आदेश निर्देश होने के बावजूद भी हमारे जिला पदाधिकारी और अंचल अधिकारी, डीएसएलआर, ये सब सारे थाना जो है एसपी डीएम सब मिलकर जमीन के ब्रोकरी के खेल में शामिल है। और मैं बार बार आरोप लगाया और आप जांच नहीं किए, अगर है हिम्मत तो आप बारह दस दो हज़ार उन्नीस का आवेदन जांच कर लीजिए। डीएम साहब, आपका औकात क्या है, अंचल अधिकारी का औकात क्या है और नगर आयुक्त नगर निगम का औकात क्या है, वो पता चल जाएगा। आप आप कार्रवाई के कार्य संस्कृति संभालने आए, ना कि मालिक बनने आए हैं। आप मालिक बनकर जमीन का ये जो माफिया लोगों को लाभ पहुंचा रहे हैं और गरीब गुरबा को बेदखल कर रहे हैं, बेसहारा कर रहे हैं, आपको शर्म लगनी चाहिए। और गरीब गुरबा का नाम लेकर आप जो है सत्ता चला रहे हैं, मलाई चाट रहे हैं, ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। और आपको बता रहा हूँ, वो बिहार में अब ऐसा समय आने वाला है, आप लोगों का दिन ढलने वाला है और जो है गरीब गुरबा का बिहार में अब उनका ही चलेगा और किसी का नहीं चलेगा। आप बिहार में बदलाव लाइए, बिहार के वासियों से मैं निवेदन कर रहा हूँ और आप कानून व्यवस्था सही करने में हमें सहयोग कीजिए ताकि ये लोग कुर्सी पर बैठकर हराम का माल चाटते हैं और ऊपर से गरीब गुरबा और जो भी आवाज़ उठाता है उसके ऊपर अत्याचार, केस झूठा मुकदमा करके फंसा कर जेल भेजने का काम करते हैं। ये सब आप चलने वाला नहीं है, क्योंकि आप बिहार का जनता गरीब हो या अमीर हो, अब सब जानने लगा। डिजिटल हमारा इंडिया बन चुका है, सॉरी डिजिटल भारत बन चुका है। अब डिजिटल भारत दिखाएगा कि हरामखोर लोगों को एसी का मज़ा कितना लेता है और रोड पर दौड़ना होगा। आप जनता यही चाह रहा है और आप जितना से जितना जल्दी रजिस्टर पंजी टू को जांच कीजिए और गरीब गुरबा को ज़मीन दीजिए। मैं भी बोला हूँ, मेरी संपत्ति है, मैं सरकार को देने के लिए तैयार हूँ। सरकार इन लोगों को सही करे और ये फर्जी रजिस्टर को आप जांच करके रसूखदार लोगों पर कार्रवाई कीजिए, अन्यथा हम लोग आपको रोड पर निकल कर आपको बता देंगे मिस्टर नीतीश कुमार और आपका राजस्व भूमि विभाग कि आपका कार्य संस्कृति कैसे चलाते हैं।
सवाल करते हैं बीच में, मूल सवाल से सवाल है कि बिहार सरकार को किस चीज़ में सुधार करना चाहिए जिससे कि बिहार में जो जमीनी समस्या है वो समाप्त हो जाएगा पूरे जीवन के लिए।
जी। आप हमको बुलाइए, सरकार को तो मैं चुनौती दे रहा हूँ, पहले आप रिकॉर्ड सही कीजिए। जिसकी संपत्ति है आज़ादी से पहले आप रिकॉर्ड लाइए किसका बाप दादा का जमीन था, कौन रहता था। आप बाहर
तो वही चीज़ आप किस चीज़ में सुधार देखना चाहते हैं जिससे सुधार पूरा सुधार हो जाएगा, सबका समस्या समाप्त।
जी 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 रजिस्टर पंजी टू जांच कीजिए, नियमानुसार से कागजात जांच कीजिए, वंशावली जांच कीजिए और इसमें जो है पूर्णिया जिला का ओरिजिनल जमींदार कौन है। आप जमींदारी भेस्ट किए हैं साहब 1950 में और आप ही को पता नहीं है कि किसका जमींदारी भेस्ट की हम मांग करते हैं, खेल करते हैं और यहाँ नहीं सुनवाई करते हैं, सीओ जमाबंदी खोल देते हैं, जाइए कोर्ट। का है हम कहते हैं बिहार वासियों को केस करो, इधर उधर नहीं करो, सीओ पर करो, डीएम पर करो, क्योंकि तुम्हारा जमीन का ये सारा खेल हाँ यही बिगाड़ के रखा है। आम आदमी के साथ नहीं लड़िए, जब भी मुकदमा लड़िए स्टेट ऑफ बिहार सरकार को पार्टी बनाइए और इससे पूछिए कि तुम जो मालिक बन बैठे हो तुम्हारे पास कौन सा डॉक्यूमेंट्स है। हाँ, और तभी आपका जब तक ये जांच नहीं होगा, कार्रवाई नहीं होगा माफियाओं पर, तब तक गरीब गुरबा को न्याय नहीं मिलेगा। और मैं कह रहा हूँ कि मैं मर जाऊँ मर जाऊँ, लेकिन बिहार का गरीब गुरबा जनता को जमीन संबंधी न्याय करके ही दम लूँगा, छोड़ूंगा नहीं।